हेलो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि सारी लेटेस्ट अपडेट और वीडियो आप तक पहुंचे सबसे पहले।
Hello students, welcome to economics online. आज हम इस क्लास में डिस्कस करेंगे index no, अर्थात सूचकांक क्या है, इनकी उपयोगिता तथा सीमाओं का वर्णन कीजिए। तो आइए सबसे पहले जानते हैं कि सूचकांक क्या होता है, सूचकांक का क्या अर्थ होता है। समाज में वस्तुओं तथा सेवाओं की कीमतों में सदैव परिवर्तन होते रहते हैं। वस्तुओं और सेवाओं की कीमतों में परिवर्तन होने के कारण मुद्रा का जो मूल्य है वो भी बदलता रहता है, जिससे समाज का प्रत्येक वर्ग प्रभावित होता है। इसका परिणाम ये होता है कि कीमत स्तर, उपभोग, जनसंख्या, बचत, निवेश, राष्ट्रीय आय, आयात निर्यात, मजदूरी, ब्याज, किराया व लगान आदि सभी चीज़ों में परिवर्तन देखने को मिलते हैं। अतः मुद्रा मूल्य में हुए परिवर्तनों का माप करना व्यवहारिक दृष्टि से अत्यधिक महत्वपूर्ण व उपयोगी है। इन परिवर्तनों को निरपेक्ष रूप से मापने का हमारे पास कोई साधन नहीं होता, अतः इनको सापेक्ष माप लिया जाता है। सूचकांक विशिष्ट प्रकार के सापेक्ष माप होते हैं। जो index no होता है, सूचकांक होता है, वो एक विशिष्ट प्रकार के सापेक्ष माप होते हैं जिनके आधार पर सम्मकों की, सम्मकों हम कहते हैं आंकड़ों को, आंकड़ों की उचित एवं क्लियर तुलना की जा सकती है। तो केवल index no ही ऐसा है जिससे कि हम जो आंकड़े गिवन होते हैं उनकी उचित और स्पष्ट तुलना कर सकते हैं। तो आइए अब देखिए सूचकांकों की कुछ परिभाषाएं हैं जो कि विभिन्न अर्थशास्त्रियों ने अलग-अलग परिभाषाएं दी हैं। तो सबसे पहले आता है चैंडलर के अनुसार। चैंडलर ने बताया है कि कीमत का सूचकांक आधार वर्ष की तुलना में किसी अन्य समय में कीमतों की औसत ऊंचाई को प्रकट करने वाली संख्या है। और डॉक्टर बावले ने बताया है कि सूचकांक की श्रेणी एक ऐसी श्रेणी होती है, ऐसी कैटेगरी होती है जो अपने झुकाव तथा उच्चावचनों द्वारा जिस परिमाण से संबंधित है में होने वाले परिवर्तनों को स्पष्ट करती है। यानी जो हमने इसका अर्थ बताया ठीक उसी आ, से इसका आशय है जो ऊपर बताया गया है। इसके अलावा किनले हुए हैं, किनले एक अर्थशास्त्री हुए, उन्होंने भी इसकी परिभाषा की। उन्होंने बताया कि सूचकांक वह अंक है जो किसी पूर्व निश्चित तिथि को चुनी वस्तुओं या वस्तु समूह के मूल्य को या उसके मूल्य का प्रतिनिधित्व करता है, जिसे प्रामाणिक मानते हुए किसी बाद की तिथि को उन्हीं वस्तुओं के मूल्य से तुलना करते हैं। तो ये तीन परिभाषा होती हैं सूचकांक की परिभाषा जो दी गई है। अब हम जानेंगे कि सूचकांकों की विशेषताएं क्या होती हैं। क्या विशेषताएं होती हैं जो कि उसके अर्थ से भी क्लियर हैं, परिभाषाओं से भी क्लियर हैं। जो निष्कर्ष निकला है उसमें नंबर वन बात आती है, सूचकांक मुद्रा के मूल्य का निरपेक्ष माप न होकर सापेक्ष माप है। ये बात ऊपर क्लियर कर दी गई कि सूचकांक एक सापेक्ष माप है और इसी के द्वारा हम दिए गए आंकड़ों की तुलना कर सकते हैं, उनको क्लियर कर सकते हैं। दूसरा, सूचकांकों को प्रतिशतों में व्यक्त किया जाता है। जो index number होते हैं उनको परसेंटेज के रूप में हम शो कर सकते हैं। इनका प्रयोग ऐसे तथ्यों के परिवर्तनों को मापने के लिए किया जाता है जिन्हें प्रत्यक्ष माप से नहीं मापा जा सकता। तीसरा, यह एक विशेष प्रकार का माध्य ही है। चौथा, सूचकांक आर्थिक पहलू के उच्चावचनों को संख्यात्मक रूप में ही माप सकता है। जो संख्या संख्यात्मक रूप होता है उनका, उसी रूप में उनको माप सकता है। अब आती है सूचकांक की उपयोगिता कि सूचकांक का क्या लाभ है, इससे क्या लाभ होते हैं, क्या उपयोगिता है। तो जानिए, सूचकांकों की सार्वभौमिक उपयोगिता है, सभी जगह इनका उपयोग है। ये व्यापारी, अर्थशास्त्री व राजनीतिज्ञों का पथ प्रदर्शन करते हैं और उन्हें भावी प्रवृत्तियों का अनुमान लगाने में उनकी मदद करते हैं। कीमत, जीवन निर्वाह, औद्योगिक उत्पादन, खाद्यान्न उत्पादन, निर्यात, आयात, लाभ, मुद्रा पूर्ति, जनसंख्या, राष्ट्रीय आय, बजट घाटा अथवा आधिक्य आदि से संबंधित सूचकांक विभिन्न घटनाओं का सापेक्षिक माप प्रस्तुत करते हैं। इसलिए सूचकांक आर्थिक वायुमापक यंत्र economics बैरोमीटर्स कहलाते हैं। व्यवहारिक रूप में जो सूचकांकों के लाभ हैं वो नीचे दिए जा रहे हैं। उनमें सबसे पहला लाभ है मुद्रा के मूल्य की माप।
तो देखिए, इसमें सामान्य मूल्य स्तर में होने वाले परिवर्तनों को मापने के लिए सूचकांकों का प्रयोग किया जाता है। सामान्य मूल्य स्तर में होने वाले परिवर्तनों से मुद्रा की क्रय शक्ति में होने वाले परिवर्तनों का अनुमान लगाया जा सकता है। दूसरा, आर्थिक स्थिति की तुलना। हम दो वर्गों की जो आर्थिक स्थिति है उनकी तुलना कर सकते हैं, दो देशों की तुलना कर सकते हैं, दो प्रदेशों की तुलना कर सकते हैं, इवन that दो व्यक्तियों की आर्थिक स्थिति की तुलना भी कर सकते हैं। रहन सहन संबंधी सूचकांकों की तुलना करके समाज के किसी वर्ग के रहने सहने में होने वाले परिवर्तनों का अनुमान भी index number से, इन सूचकांक से लगाया जा सकता है। तीसरा, मजदूरी निर्धारण में उपयोगिता। सूचकांक वास्तविक आय में होने वाले परिवर्तन का सूचक होता है, अतः मजदूरी व वेतन के निर्धारण में इनसे बहुत अधिक सहायता मिलती है। चौथा, ऋणों के न्यायपूर्ण भुगतान का आधार। सूचकांकों की सहायता से मूल्य स्तर में परिवर्तन का अनुमान लगाया जा सकता है, ये बात स्पष्ट हो चुकी है। और इसी जो मूल्य स्तर में परिवर्तन होता है, इसी आधार पर ऋणों की मात्रा में परिवर्तन करके उनका न्यायपूर्ण भुगतान किया जा सकता है। इससे किसी भी पक्ष को असंगत लाभ या हानि नहीं होती। पांचवा है अंतर्राष्ट्रीय तुलना करने में सहायक। इंटरनेशनल लेवल पर भी यदि हम दो देशों की तुलना करते हैं तो सूचकांकों की सहायता से हम बहुत ही आसानी से उसको क्लियर कर सकते हैं, उसका कंपैरिजन कर सकते हैं। सूचकांकों की सहायता से विभिन्न प्रकार की अंतर्राष्ट्रीय तुलनाएँ करना संभव है किसी भी क्षेत्र की, वो चाहे सुरक्षा के क्षेत्र में हो, आ, किसी भी प्रकार का कोई विकास का बजट हो, किस देश का कितना है, किस देश का कितना है, आ, विभिन्न क्षेत्रों में उस देश ने कितनी प्रगति कर ली है, इस देश ने कितनी प्रगति कर ली है, तो उनको सामने रखते हुए आंकड़ों के आधार पर आ, हम सूचकांकों की सहायता से उनकी तुलना कर सकते हैं। विभिन्न देशों की मुद्राओं की क्रय शक्ति में क्या परिवर्तन हुए हैं, इसकी जानकारी व तुलना सूचकांकों की सहायता से की जा सकती है। छठा, देश के आर्थिक विकास का अनुमान। जब हम दो देशों की कंपैरेटिव स्टडी करते हैं तो उनकी जो विकास है, जो आर्थिक विकास है, किसी भी क्षेत्र में होने वाले विकास का बहुत ही आसानी से हम अनुमान लगा सकते हैं कि कौन सा देश कितनी अधिक प्रगति कर रहा है। तो उत्पादन सूचकांक देश में उत्पादन संबंधी जानकारी देते हैं, किस देश में कितना उत्पादन हो रहा है किस चीज़ का, जिनके आधार पर सरकार अपनी औद्योगिक नीति का निर्माण करती है। सूचकांकों की सहायता से ही विदेशी व्यापार की स्थिति व देश में पूंजी व विनियोग की मात्रा का ज्ञान होता है।
सातवां है भावी प्रवृत्तियों का अनुमान। सूचकांक न केवल वर्तमान परिवर्तनों को बताते हैं, बल्कि इनकी सहायता से भविष्य के संबंध में भी महत्वपूर्ण अनुमान लगाए जा सकते हैं। हम देख सकते हैं सूचकांक की सहायता से कि यदि हमारे आंकड़े निरंतर प्रगति की ओर हैं, हर वर्ष कोई देश या कोई भी प्रदेश किसी क्षेत्र में प्रोग्रेस कर रहा है, प्रगति कर रहा है, तो आंकड़ों के आधार पर ही हम ये देख सकते हैं और भविष्य में होने वाले जो परिवर्तन है, जो विकास की स्थिति है, उसका भी सहज ही अनुमान लगा सकते हैं। एट्थ है जटिल तथ्यों को सरल बनाना। सूचकांकों की सहायता से ऐसे जटिल तथ्यों में होने वाले परिवर्तनों की माप भी की जा सकती है जिनकी माप किसी अन्य साधन से संभव नहीं होती। नाइन्थ है नियंत्रण एवं नीतियाँ। सूचकांकों के आधार पर ही सरकार आर्थिक नियोजन व नियंत्रण संबंधी नीतियाँ बनाती है, उनका मैनिपुलेशन करती है। तो ये सब कुछ आंकड़ों के आधार पर और सूचकांकों के आधार पर ही संभव होता है, जिससे कि सरकार अपनी भावी विकासवादी नीतियों का की योजना बनाती है। अब हम देखते हैं कि सूचकांकों की कुछ सीमाएँ होती हैं और वो सीमाएँ क्या-क्या हैं। सबसे पहले नंबर पर आता है सापेक्ष परिवर्तनों की अनुमानित माप। सूचकांक निरपेक्ष परिवर्तनों की मापों की अपेक्षा सापेक्ष परिवर्तनों की ही माप करता है और वह भी मात्र अनुमान के रूप में। वास्तव में सूचकांक केवल सामान्य प्रवृत्तियों की ओर ही संकेत करते हैं, यानी इनसे जो भी माप की जाती है तो वो केवल एक अनुमान के रूप में की जाती है, उसमें बहुत अधिक वास्तविकता नहीं होती। ये सूचकांक की सीमाएँ हैं। दूसरा, शुद्धता की कमी। सूचकांक बनाते समय समूह की प्रत्येक इकाई को शामिल नहीं किया जाता, वरन इसके लिए कुछ प्रतिनिधि इकाइयों का ही चयन किया जाता है। कुछ ही इकाइयों का अध्ययन किया जाता है, उनके आधार पर सैंपलिंग मेथड के द्वारा पूरा अनुमान लगाया जाता है। इससे प्रतिदर्श अपर्याप्त और अप्रतिनिधि परिणामों की सत्यता कम हो जाती है। तीसरा है उद्देश्य में अंतर।
विभिन्न सूचकांक अलग अलग उद्देश्यों को पूरा करते हैं। एक सूचकांक जो एक उद्देश्य के लिए उपयुक्त हो सकता है, अन्य उद्देश्यों के लिए अनुपयुक्त हो सकता है। कोई भी सूचकांक सार्व उद्देश्य नहीं होता, इसलिए इसमें बड़ा दोष है। और चौथा है अंतर्राष्ट्रीय तुलना कठिन। अभी हमने ऊपर क्लियर किया था, लाभ में बताया था कि अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेशनल जो हम कंपैरिजन करते हैं तो उसमें सहायक है, बट ये तुलना करना बहुत कठिन है। सूचकांकों की सहायता से दो देशों के संबंध में किसी प्रकार की तुलना करना काफ़ी कठिन होता है, क्योंकि सूचकांकों की निर्माण विधि, उनका आधार वर्ष, निर्माण विधि, आधार वर्ष तथा प्रतिनिधि वस्तुओं की सूची विभिन्न देशों में अलग-अलग होती है, इसलिए उसका ठीक अनुमान लगाया जाना संभव नहीं होता। पांचवा, विभिन्न समय में तुलना करना कठिन। लोगों के द्वारा उपभोग की जाने वाली वस्तुओं में जो परिवर्तन होते हैं, सूचकांकों की सहायता से विभिन्न समयों में ऐसी परिस्थितियों में तुलना करना संभव नहीं होता, क्योंकि ये परिवर्तन होते रहते हैं। आज हमने किसी चीज़ का अनुमान लगाया तो आफ्टर सम डेज कुछ और परिवर्तन होंगे जो लोगों के द्वारा उपभोग की जाने वाली वस्तुएँ हैं उनमें, तो इससे सही अनुमान नहीं लगाया जा सकता। सिक्स है भार निर्धारण अवैज्ञानिक। भारित सूचकांकों में भार निर्धारण मनमाना तथा अवैज्ञानिक होता है, केवल अनुमानित होता है, वैज्ञानिक नहीं होता, अनुमानित होता है, केवल अनुमान लगाया जाता है। भिन्न भिन्न वर्षों में एक ही वस्तु के भार बदल जाते हैं, जिसके कारण परिणामों में अंतर आ जाता है। इसलिए जो अनुमान हमने इस वर्ष लगाया है आंकड़ों के आधार पर, वो नेक्स्ट ईयर में प्रभावित हो सकता है। तो ऐसी स्थिति में सही भार निर्धारण का अनुमान लगाना सही नहीं है। तो देखिए, ये क्वेश्चन है जिसमें सूचकांक किसे कहते हैं, सूचकांक की क्या परिभाषा है और सूचकांक की उपयोगिता क्या है और सूचकांक की सीमाएँ क्या हैं। सीमाएँ अर्थात कभी दोष भी कह सकता है कि दोष क्या है, तो सीमाएँ और दोष एक ही बात है। और इसी के साथ ये टॉपिक समाप्त होता है। थैंक्स.